नमस्कार साथियों यूपी स्पेशल की इंपोर्टन क्वेस्टन्स में आज ये दूसरा सेट हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं तो आईए सुरू करते हैं जो इंपोर्टन क्वेस्टन्स है कार्तिक एक लोकनित्य है कहां का बुंदेल खंड का कार्तिक अगये देख लेते हैं ये क्वेस्टन बहुत बार पूछा गया है अक्सर कर पूछा जाता है स्वमेलित करने के लिए तो जोस मलीहाबाद इनको नाम याद रखेंगे जोस मलीहाबादी रखपति सहाय फिराग गोरकपुर जिगर मुरादाबाद जिगर मुरादाबादी चक बस्त लखनव मोस्ट इंपोर्टेंट है कामिशन का पेट क्वेस्टन है अक्सर कर पूछा जाता है इसको जरूर जाद रखेंगे उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोगईत है बिरहा मिला लेते हैं बिरहा पूर्वांचल का लोग गीत है रसिया ब्रजभूमी का लोग गीत है आलहा बुंदेलखन का लोग गीत है और कजरी आवद का लोग गीत है यह भी इंपोर्टेंट है आई और देख लेते हैं लोग गीतों को मिलाते हैं आला सम्मंधित है महुबा से, रसिया बर्साना से, कजरी मिर्जापूर से, लोग गीतों को ही लेकर के, और मिलान देखते हैं कौन-कौन से हैं, जो देवा स्थल है, वो है बारा बंकी में, आला महुबा से सम्मंधित है, और कजरी जो है, वो मिर्जापूर का लोग गीत है, मुलाना मुहम्मद ली जोहर विश्व विद्याले के नाम से एक अल्प संख्यक सिक्षा समस्थान के अस्थापना की गई है रामपुर में उत्तरपदेश में जैन बौध दोनों का प्रसित धतीर थस्थल है कौसांबी ये कई बार कई एक्जामें कोईशन पूटप किया गय बिड़ला समुद्वारा 600 मेगावाट शमता के ताप विद्दुच संयंत्र का निर्माड किया गया है जिसकी वर्तमान शमता 1200 मेगावाट है अब यह रिलायंस पावर के सौमित में है तो यह रोजा प्लांट से सम्बंदे तत्य है विद्दुच संयंत्रों में से गैस बादरी जो है वो गैस आधारित विद्दुच संयंत्र हैं उत्तर प्रदेश्ट में जो प्रमुक्ता से खनीश पाए जाते हैं तो लाइम स्टोन और डॉलोमाइट आए मिलान कर लेते हैं कोईला कहां से पादित होता है सोन भद्र बलुवा पत्थर प्राप्त होता है मिर प्रियागराज से सीमान्त क्रिसक किसे कहा गया है तो जिनके पास एक हिक्टेर से कम भूमी है उन्हें सीमान्त क्रिसक कहा गया है देश में उत्तर प्रदेश अग्रडिर पादक है तो देखिए यहां पर आलू गेहूं गन्ना उल्क हाद्यान इन में जो है वो उत्तर प्र जाती है उत्तरप्रदेश में तो मिर्जापूर और जहासी में उत्तरप्रदेश की प्रमुक फसल की बात करें तो वह है गेहूं देश की कुल क्रिसियों की भूमिका कितना प्रच्चत उत्तरप्रदेश में इस्थित है तो टोटल जो अग्रिकल्चर लैंड है वह उत्तरप कर लेते हैं कौन सा किस नदी के किनारे है गंगा नदी के किनारे है वारांसी गोंती नदी के किनारे है सुल्तानपुर राप्ती नदी के किनारे है गोरकपुर और आयोध्या जो है वो सरीव नदी के किनारे है इंपोर्टेंट है याद रखेंगे उत्तरपदेश की पेजल प प्रिंदावन में है सलीम चिस्ती की दरगा फतेपुर सीक्री में बहुत ध्यम जैन मेंदिर अगर दोनों देखा जाये तो कौसांबी में प्रतिवर्स प्रसिद सूभी संथ हाजी वारिस अली साह की मजार पर मिला लगता है देवा सरी पारावंकी में किसे सरुपथम केंदरी विश्व विद्याले घोसित किया गया तो बनारस हिंदू विश्व विद्याले वरार्सी को हिंदुस्तानी अकेडमी जिसे भारती भासाओं की रक्षा तथा विकास हेत्व स्थापित किया गया है इस्थित है वो है प्रयागराज में परहिया जंजाती निवास करती है सोन भदर में। उत्तरपदेश में रेनिकूट में हिंडालकों की स्थिती का मुख्य कारण क्या है तो यह सक्ती के स्रोच से निकट है। लखनव योजना का संबंध है सड़क विकास से। कर्मा जिस छेतर का लोकनित है वो है सोन भदर। मिलान करते हैं कनक भवन इस्थित है अयोध्या में, कामत गिरी पर्वत है चित्रकूट में, कालिंजर दुर्ग है बांदा में और देवा सरीफ है बाराबंकी में। साइच सालार मेला आयोजित होता है बहराइस में, जो पारंपरिक मेलों में लगता है बसु मेला वो बटेश्वर से संबंधित है, दुर्पद मेला वाराणशी से संबंधित है, गोविन सहा मेला अमबेटकर नगर से संबंधित है, माग मेला प्रियागराज से संबंधित ह जूला मेला ब्रिंदावंद से संबंदित है। उत्तर पदेश की कलायन संस्किती से संबंदित जो लेक्चर हैं वो अप्लोट किया जा चुके हैं उसको आप लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। देवा मेला बाराबंकी से सम्मन्दित है उत्तरपदेश की सरवाधिक लंबी नहर है सार्दा नहर अमीर खुसरो का सम्मन्द है एटा से मिर्जा गालिप का सम्मन्द है आगरा से जोस मलिहाबादी जोस का सम्मन्द है मलिहाबाद से आग्राज ते दयाल बाग सब्मन्नित है राधा स्वामी पंध से आए अधिवेशन देख लेते हैं उत्तरप्देश में कौन से अधिवेशन कब हुए हैं तो अगर प्रियाग्राज की बात करें तो 1888 में 1892 में 1910 में वाराणसी में 1905 में हुआ लखनव में 3 है 99, 1899, 1916 और 1936 कानपुर में 1925 में हुआ और मेरठ में 1946 में तो इतिहास में अधिवेशन का एक अधिवेशन कब-कब और कहां-कहां हुए है इनको याद रखेंगे उत्तरमद्ध छेत्र सांस्कृति केंद्र इस्थित है प्रयाग्राज गोविन बल्लपन सागर अविस्थित है सोनभद्र जिल्ले में जो और द्योगिक केंद्र है उनके प्रमकोद्योग देख लेते है तो आगरा परेटन से संबन्धित है चमडे के सामान के लिए जो फेमस है कानपुर खेलकूत के समान के लिए मेरट फेमस है और धातुपत्र के लिए फेमस है मुरादाबाद पारंपरिक कला सिल्प संबत दस्थान जो हैं मिट्टी के बरतन खुर्जा से संबन्दित हैं कास्ट नकासी सहारनपुर से संबन्दित है कास्ट पादिका खणाउं पिली भीर से संबन्दित है और जरी का काम बरिली में होता है इसको यूपी के मैप पर आपको सो किया गया है डिस्टिक वाइस जिसको आप प्लेलिस्ट में विजिट करके जो प्रमुक लगू इवम कटूर कुटीर उद्योग वाला लेक्चर है उसको आप देख सकते हैं वर्तमान लखनव में जल संस्थान नगर निगम विकास प्रादिकरण जीला नगरी विकास प्रादिकरण डीजल लोकोमोटिफ कारखाना कहां स्थित है बारानसी में इंडियन टेलिफोन इंडस्ट्री नैनी में स्थित है तेल सोधक संयंत्र मतुरा में स्थित है यमुना ए संधान संस्थान है Research Institute इनको UP के मैप पर डिसकस किया गया है जहां पर आप स्टेट वाइस देख सकते हैं अगर आपने देखा भी होगा तो आपको अच्छे से याद हो जाएगा उसके लिए भी आप देख सकते हैं बेगम समरूर ने एक अतिप्रसिद्द चर्च का निर्माण करवाया था तो ये है सर्धना में उत्तर पदेश में बबब सेर्स अफारिय स्थापित किया गया है इटावा में उत्तर पदेश में विकास के अंदर परियोजना का सुभारम किया गया है दिसंबर 2005 में रास्ती राजमार्क विकास परियोजना के उत्तर दक्षें तथा पूरव पस्यम गलियारे मिलते हैं तेसे चौराहक आ जाता है जहांसी में उत्तर पदेश में जो बहुत दा सर्किट है बहुत दा परिपत है उनके भाग कौन-कौन से हैं तो वो हैं कपिलवस्तु, कुसी नगर, संकिसा, स्रावस्ती, सारनाथ, most important fact है यह बहुत दा सर्किट में कौन-कौन से अस्तल सामिल है उत्तर पदेश कवा जनपत जहां अलपसंक्यक समुदाय का सरवाधिक केंद्रिकरण है रामपुर उत्तर पदेश की प्रथम राज्यपाल थी सरोजनी नाइडू अस्थान और स्मारक देख लेते हैं कोसांबी में है घोसिता राममत, कुसी नगर में है राना भर स्तूप, सारनात में है धमेक स्तूप और सरावस्ती में है सहेत महत स्तूप ये कई बार एक्जाम में क्वेस्चन पूट अप किया गया है 2011 की जनगरना की अंति माकडों की अधार पर उत्तरपिदेश के किस जिले में साक्षरता दर उच्चतम है गौतम बुद्ध नगर सरदार बल्लबाई पटेल क्रिसी भी सुपिद्याले स्थित है मेरट में आए हवायड़ों का मिलान कर लेते हैं लखनव का हवायड़ा अमोसी के नाम से विख्यात है वाराणसी बाबतपुर में कानपुर चकेरी और आगरा का खेरिया यह भी क्वेस्चन कई बार उचा गया है उत्तरपिदेश का राजकी पक्षी है सारस जो सुमेली थे उनको देख लेते हैं ब्रिंदाबन मंदिर मतुरा में है, जेके मंदिर जेके टेंपिल कानपुर में है, विसुनात मंदिर कासी विसुनात वरांट्सी में है, देवी पाटन मंदिर तुलसीपुर में है और इसके साथ ही जो फरुखा बात जाना जाता है वो हाथ की छहपाई के लिए जाना जाता है तो हमने आज के लेक्चर में देख लिया कुछ important facts इसके अगले lecture में इसके अगले important questions लेकर किया आएंगे बहुत ही important हैं ये questions का collection है जहां से आपके exam put up जो question है वो exam put up किये जाते हैं वीडियो पसंद आया हो तो like करिएगा दोस्तों के साथ share करिए मिलते हैं अगले वीडियो में इसका अगला part लेकर तब तक के लिए good bye